दोस्तों नमस्कार, मैं Om Prakash Shandilya ओपी एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस नई वीडियो में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं कि अगर किसी बिल या वसीयत के सभी अनुप्रमाणिक साक्षी की मृत्यु हो जाती है तो उस वसीयत को, उस बिल को कोर्ट में प्रमाणित कैसे किया जाएगा। जैसे आप मान के चलिए आपने किसी से वसीयत करवाई है और वसीयत करवाने के बाद उसमें गवाह भी लगते हैं, वसीयत करने वाला व्यक्ति के सारे हस्ताक्षर लगते हैं, सारी फोटो लगते हैं, और उस वसीयत में ये भी होता है जिस व्यक्ति ने वसीयत की है जब उसकी मृत्यु हो जाएगी तभी उसने जिस चीज़ की वसीयत की है, जिस संपत्ति की वसीयत की है वो आपको मिलने वाली है। अब इस स्थिति में कुछ ऐसा हो जाए कि जिसने वसीयत की है उसकी भी मृत्यु हो जाए, आपके दो गवाहों की भी मृत्यु हो जाए, तब आप उसे कोर्ट में कैसे साबित करेंगे, वह संपत्ति अपने नाम कैसे करवाएंगे, आज इसी विषय पर चर्चा करने वाले। दोस्तों अगर किसी बिल या वसीयत के सारे अनुप्रमाणिक साक्षियों की मृत्यु हो जाती है तब उसे आप कोर्ट में प्रूव कर सकते हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा उनहत्तर के अंतर्गत। दोस्तों भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा उनहत्तर कहती है कि दो पॉइंट के अनुसार आप अगर किसी भी वसीयत के सारे साक्षी की मृत्यु हो गई है तो आप प्रमाणित कर सकते हैं। पहला है कम से कम एक अनुप्रमाणक साक्षी का अनुप्रमाण उसी के हस्तलेख में हो। दोस्तों यह प्रकार का मामला यह होता है कि जैसे जो आपके दो गवाह हैं या जिसने वसीयत की है उस व्यक्ति के हस्त, वो जो आपका दस्तावेज है वह उसकी हैंड राइटिंग में हो, अगर यह आप साबित कर ले जाएं कि यह इसी व्यक्ति की हैंड राइटिंग में है तब आपका वसीयत वैध मान लिया जाता है, कोर्ट में भी आप प्रूव कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा है कि दस्तावेज का निष्पादन करने वाले व्यक्ति का हस्ताक्षर उसी व्यक्ति के हस्तलेख में हो। दोस्तों जब कोई भी वसीयत या बैनामा या संपत्ति की रजिस्ट्री आप कराने जाते हैं तो एक व्यक्ति जो दस्तावेज लेखक होता है वह दस्तावेज का निष्पादन करता है दोस्तों, और अन्य वकील भी दस्तावेज का निष्पादन करते हैं। एक जो खरीद रहा है या जिसको वसीयत की जा रही है वो उसका डॉक्यूमेंट लगा, एक जिसने वसीयत कर रहा है जो व्यक्ति उसका लगा, या जो बेच रहा है उसका लगा, और दो गवाहों का लगा। इसके बाद में एक दस्तावेज निष्पादन करने वाले व्यक्ति का भी प्रमाण लगता है। तो अगर सभी साक्षी मर गए हैं तो जिस व्यक्ति ने दस्तावेज का निष्पादन किया है उसके अगर हस्तलेख में आपका डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, उसका सिग्नेचर है, तो उसके बयान से भी आप कोर्ट में अपनी वसीयत साबित कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके कानून की जानकारी लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। आई लव यू ऑल. जय हिंद, जय भारत।